सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बता सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती हूँ अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रूत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने हेदू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगएर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इन्टरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ यह तो अश्यरे जनक है कि हम यह सारी सुविधाएं गाउं में भी प्राप्त कर सकते हैं हाँ, इंटरनेट के जरीए यह सभी सुविधाएं आप अपने गाउं में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुनाएं कि आज कल इंटरनेट की सुविदा मुबाइल फोन तर भी उपलब्ध है क्या ये सत्य है हाँ रोहन न केवल मुबाइल फोन बलकि आज कल लोक स्मार्ट फोन अथ hype पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उपयोग बहुत सारे कामु के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे computer, smartphone और tablet के बारे में सिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन, कृपया बैट जाईए मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ बाकी आप लोग भी बैट जाईए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उपयोग, आकडों, वशूचनाओं के संकलन, वश प्रसंस करन के लिए किया जाता है अब हम computer वो उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते है आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सभी आइकन सब्सक्राइब होते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे computer बनता है computer के तीन अंग होते हैं जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक उसी तरह computer में data भरने निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है devices which are used to insert data, instructions और information into a computer are called input devices इन चित्रों को देखो, ये कुछ input devices हैं जिनका प्रयोग computer में होता है ये input device निम्न है pen drive, mouse, keyboard, cd, microphone, keyboard और mouse प्राथमिक input devices हैं सामाने keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले किया जाता है अंक बटनों की सहायता से calculator की भाती computer में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो monitor पर page दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में page up बटन विशेश के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में page down बटन विशेश के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में End बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनीय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है ये चार बटन किस काम के लिए प्रियोग किये जाती है? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है ज्यादातर लेख संपादन प्रोग्रामों में नीचे की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर नीचे की और ले जाता है ज्यादा तर लेक संपादन प्रोग्रामों में बाई की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर बाई की और ले जाता है क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो? यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिष्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं ज्यादा तर प्रोग्रामों में इसके बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है कंट्रोल और अल्टरनेट पटन क्रिया परिवर्तन बटन है जो ज्यादा तर प्रोग्रामों में विशिष्ट कारे और माउस की क्रिया को या तो परिवर्तित कर देते हैं या तो बढ़ा देते हैं विंडो बटन विंडोज के स्टार्ट मिनू को सक्रिय कर देता है। यह बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे की टास्क बार के स्टार्ट बटन पर क्लिक करने से होता है। अब तक हमने कीबोर्ड के विभिन बटनों के बारे में सीखा, अब हम माउस के बारे में सीखते हैं माउस एक दिखाने, निर्देशन करने वाला यंत्र है, जिसका प्रयोग, कम्प्यूटर स्क्रीन पर दिखने वाले विशे, आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है, वैसे ही माउस चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है इस तीर को पॉइंटर कहते हैं, पॉइंटर की सहायता से कम्प्यूटर को प्रक्रिया के लिए डाटा वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं माउस पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं माउस के बाय बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है माउस के बाय बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है माउस के दाएं बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है फिर computer की memory या RAM में संरक्षित की जाती है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं Monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है Monitor screen है जिसका प्रयोग आउट्पुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है Monitor दो तरह के होते हैं Cathod Ray Tube और Flat Panel Display Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे Soft Copy कहते हैं और उसे चापकर निकालता है जिसे Hard Copy कहते हैं Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को Soft Copy कहते हैं तथा उसे के चपे हुए को Hard Copy कहते हैं Printer तीन तरह के होते हैं Inkjet Printer, Laser Printer और Dot Metrics Printer Speaker एक Output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं Speaker के बिना हम गाने अथवा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते Headphone कम्प्यूटर से आवाज आउटपुट देता है ये Speaker की तरह होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती आउटपुट सुन सकता है Projector एक Output यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर प्रजेक्टर का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की Input, Processing व आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़ेदार गतिविधी में भागें प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज दीदी, कम्प्यूटर, साय डाटा कहा संचित करता है? जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्चक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह कम्प्यूटर डाटा संचित करता है जिसे कम्प्यूटर मेमरी कहते हैं Computer की Memory दो तरह की होती है Prathmik, अथवा, मुख्य Memory और दुतियक Memory मुख्य, Prathmik Memory बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है Computer की गती RAM पर निर्भर करती है Data और निर्देश मुख्य Memory में संचित रहते हैं जहां से ये Process कर Result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह Memory होती है जहां सारे प्रोग्राम संचित किये जाते हैं Computer की गती RAM पर निर्भर होती है Cache Memory वह Memory है जो RAM का अंग होती है और Processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग Processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक Memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक Memory का प्रयोग करते हैं चुकि कम्प्यूटर दुवित्यक Memory पर सुरक्षित डाटा को सीधे प्रोसेस नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुवित्यक Memory की तरह कारे करती है Pen Drive, Hard Disk और DVD तो एक कम्प्यूटर डाटा को अबने Memory में कैसे सुरक्षित करता है? कम्प्यूटर सभी सूचनाएं केवल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली बाइनरी डिजिट अर्थात 1 अथवा 1 0 को बिट कहते हैं 8 बिट्स के ग्रुप को 1 बाइट कहते हैं इस सारणी को देखो इसमें बिट्स और बाइट्स के बीच कि संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और हार्टवेर को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं सॉफ्ट्वेर कहलाते हैं Software Programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application Software और System Software Application Software वो प्रग्राम होते हैं जो उपयोग करता को computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw एप्लिकेशन सॉफ्टवेर के उदाहरन हैं जो प्रग्राम कम्प्यूटर हार्डवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं कम्प्यूटर चलाने के लिए आपको एक Operating System की आवश्यक्ता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं प्रते एक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है, अच्छा प्रयाज सही है, अच्छा प्रयाज अवश्य जाचा, मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको कम्प्यूटर के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह Monitor है, यह Television की तरह है और इसकी स्क्रीन पर Output देखा जाता है यह System Box है, इसमें Central Processing Unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही कम्प्यूटर का मुख्य दिमाग होता है यह Keyboard और Mouse है यह दोनों Input Device हैं, जिसके द्वारा कम्प्यूटर में डाटा भरा जाता है कम्प्यूटर को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब System Box के बगल में Monitor रखिए System Box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिनें Port कहते हैं अब इस तरह से Monitor System से जोड़ा जाता है System Box Video Port को VGA Port कहते हैं इससे Monitor को जोडने वाले तार को VGA केबल कहते हैं VGA केबल के एक सिरे को System के VGA Port से तथा दूसरे को Monitor से जोड़ा जाता है Keyboard दो प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector अथवा USB Connector Keyboard को Connect करने के लिए उसके Connector को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है Mouse को Connect करने के लिए उसके Connector को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप Printer को जोड़ना चाहते हैं तो उसके Connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर पोर्ट अथवा USB पोर्ट को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ दें अब हम Computer को बिजली के Main Board से कैसे जोड़ सकते हैं Computer दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को Monitor के पोर्ट से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि Computer को कैसे जोड़ते हैं? बिलकुल, Computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले, सिस्टम यूनिट वर Monitor दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें तब सिस्टम यूनिट का Power बटन दबा कर उसे चालू करें वर Monitor का Power बटन दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें की Monitor पर डिस्पले आने लगा है इसे बूट स्क्रीन कहते हैं धीरे-धीरे सभी Software लोड हो जाएं तो Computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता, पहली बार न केवल Computer को देखा है बलकि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, Computer के विशे में ये सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें Mobile Phone व टाबलेट के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि Mobile Phone व टाबलेट कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाता हूँ हाँ, पहले हम Mobile Phone व टाबलेट के विभिन अंगों, कार्यों व उप्योगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि Basic Mobile Phone एक ऐसा यंत्र है जिससे आप Call कर सकते हैं Call प्राप्त कर सकते हैं, वह Message लिख कर भेज सकते हैं वह प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक Mobile Phoneों में कई तरह की विशिशताएं होती हैं जैसा कि Internet, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली यह Phone Smartphone कहलाते हैं कुछ Mobile Phoneों में दो-दो SIM कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं इन्हें Dual SIM Phone कहते हैं Phone के विभिन अंगों को देखें गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि Phone में SIM व बैटरी कैसे डालते हैं? बिलकुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, Phone को Switch Off कर दें और पीछे का कवर निकाल दें उसके बाद Phone की बैटरी निकाल दें तब SIM खांचे में SIM डाल दें अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें और Phone को चालू करें धन्यवाद गीता, मुझे Phone की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, Charger को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं तब Charger को फोन में लगाएं कुछ समय बाद, जब Mobile बैटरी फुल दिखाए तो पहले Charger को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को Lock वो Unlock कैसे किया जाता है हमें बटनों को Lock क्यों करना चाहिए चाचा, जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूँ तो उसे Lock करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन Lock करने के Select Menu पर जाईए और Star बटन दबाईए अब यह Lock कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का Unlock बटन दबाईए और तब Star बटन दबाईए में पास यह नया मोबाईल है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेष्टाएं कैसे देखें? आप अपने मोबाईल के विशेष्टाएं देखने के लिए पहले Menu आइकन चुएं या Menu बटन दबाईए जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं पुनहा आरंभ में जाने के लिए Home आइकन को चुएं या बटन को दबाएं बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन, रिंग टोन, घंटी बदलने के लिए नेमन प्रक्रिया अपनाएं बेसिक फोन के लिए पहले मिनू चुने, फिर सेटिंग, तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं तब ग्यालरी खोलने के लिए खिसक कर ग्यालरी पर जाएं जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चयन कर सकते हैं टच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया पहला Home आइकन को चुए, फिर Menu आइकन को चुए फिर Personalization Settings आइकन को चुए, फिर Settings आइकन को चुए फिर Profile Settings आइकन को चुए तब Ring Tone या Notification Ring Tone आइकन को चुए तब Ring Tone की सुची में खिसा कर अपनी इच्छा अनुसार रिंग टोन चुए तब ठीक OK आइकन को चुए मैं अपने फोन में अलारम सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी अलारम सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं निम्न प्रक्रिया से आप सुइम कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर अलाम घड़ी उसके पश्चात अलाम का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं यदि आप अलाम को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं तब घड़ी को चुएं तब अलाम को चुएं अलाम का समय सेट करके सेव चुने दीदी क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक कॉंपेक्ट डिवाइस है जो एक स्मार्टफोन अत्वा एक लाप्टॉप अत्वा कम्प्यूटर की तरह है आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और फीचर के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उपयोग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टैबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ है, बुकलेट टैबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्प्ले होता है, और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है Hybrid टाबलेट में Slate और Convertible टाबलेट दोनों के सबसे अच्छी विशेशताएं सम्मिलित होती है Hybrid टाबलेट अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं, जो की दिये गए स्लॉट के जरिये Slate PC में जोड़ कर टाबलेट PC में बदले जा सकते हैं एक ड्रग्ड टाबलेट उन उपियोग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं इनके अंदर की Hard Drive जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउँ बनाता है यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपियोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6 से 7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं? डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए डिवाइस में उर्जा सनरक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें डिवाइस को बंद करने का सही तरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें पहले पावर बटन को कुछ खशन के लिए दबा कर रखें तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वा बाएं खिसकाएं तो तुमने सीखा कि कैसे लैप्टॉप, कंप्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं प्रतीक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज